बड़े बड़ों को ज़रूरत बिगाड़ देती है, इसीलिए तो मैं शोहरत से बच के चलता हूँ, शरीफ लोगों को औरत बिगाड़ देती है। इसीलिए तो मैं शोहरत से बच के चलता हूँ, शरीफ लोगों को औरत बिगाड़ देती है। आइए अब मैं अपनी फ़ेहरिस्त को आगे बढ़ाता हूँ और एक ऐसे shayar से आपकी मुलाकात कराने जा रहा हूँ जो ये नमूना पेश करेगा कि उर्दू सिर्फ मुसलमानों की ज़बान नहीं है, उर्दू मोहब्बतों की ज़बान है। ये कारनामा वो पेश करेगा कि दो बेटियां हैं मादरे हिंदुस्तान की, दो बेटियां हैं मादरे हिंदुस्तान की, उर्दू बहन है असल में हिंदी ज़बान की। आइए दिलशाद दिल साहब की गुजारिश कर रहा हूँ कि वो आएँ और अपने खूबसूरत कलाम को पेश करें। जनाब दिलशाद दिल साहब।
आइए आज के इस मुशायरे के सदर मोहतरम से इजाज़त चाहते हुए और जनाब शाहिद जमाल साहब की दुआएं लेते हुए गज़ल के चंद अशार आपकी समातों के हवाले रखता हूँ। मतलब यूँ कहा है कि फैज़ भाई देखें कि ज़हन से खून पिलाता हूँ तो रो देता हूँ, ज़हन से खून पिलाता हूँ तो रो देता हूँ, शेर मैं तुमको सुनाता हूँ तो रो देता हूँ।
इरशाद। आहा, आहा, आय है क्या कहना, क्या कहना।
ज़हन से खून पिलाता हूँ तो रो देता हूँ, शेर मैं तुमको सुनाता हूँ तो रो देता हूँ।
हेलो, आहा, तो रो देता हूँ।
और कल जिन्हें पास बिठाते हुए खुश होता था, अजीम भाई, कल जिन्हें पास बिठाते हुए खुश होता था, अब उन्हें पास बिठाता हूँ तो रो देता हूँ।
आहा, कल जिसे पास बिठाते हैं। आहा, क्या कहना, क्या कहना, वाह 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 वाह, क्या कहना भाई।
कल जिन्हें पास बिठाते हुए खुश होता था, अब उन्हें पास बिठाता हूँ तो रो देता हूँ।
आहा
और शेर देखें कि कल जो तस्वीर बनी थी मेरे घर की जीनत, कल जो तस्वीर बनी थी मेरे घर की जीनत, अब वो तस्वीर बनाता हूँ तो रो देता हूँ।
आहा, कल मेरे घर की जीनत। आहा, क्या कहना, क्या कहना, तो रो देता हूँ।
अब वो तस्वीर बनाता हूँ तो रो देता हूँ। और शेर देखें कि तुझको आवाज़ सुनाई नहीं देती मेरी, तुझको आवाज़ सुनाई नहीं देती मेरी, तुझको आवाज़ लगाता हूँ तो रो देता हूँ।
तुझको आवाज़ सुनाई नहीं देती मेरी, रो देता हूँ। क्या कहना, क्या कहना,
तुझको आवाज़ सुनाई नहीं देती मेरी, तुझको आवाज़ लगाता हूँ तो रो देता हूँ।
तुझको आवाज़ लगा देता हूँ तो रो देता हूँ। क्या कहना,
और शेर देख लें कि मेरी बस्ती में बरसता नहीं कोई बादल, मेरी बस्ती में बरसता नहीं कोई बादल, नाव कागज़ की बनाता हूँ तो रो देता हूँ।
मेरी बस्ती में कोई बादल। आहा हा, क्या कहना, क्या कहना भाई, वाह वाह वाह।
मेरी बस्ती में बरसता नहीं कोई बादल, नाव कागज़ की बनाता हूँ तो रो देता हूँ।
नाव कागज़ की बनाता हूँ तो रो देता हूँ।
और ये गज़ल के चंद अशार और देख लें, बड़ी एक खूबसूरत निज़ामत हो रही है।
इरशाद इरशाद।
और चंद अशार एक गज़ल की ओर देख लें।
बहुत शुक्रिया।
मतलब यूँ कहा है कि हमसे तो कोई दोस्त बनाए नहीं जाते, हमसे तो कोई दोस्त बनाए नहीं जाते, खोटे कभी सिक्के तो चलाए नहीं जाते।
इरशाद इरशाद। हमसे तो कोई दोस्त बनाए नहीं जाते। आहा,
हमसे तो कोई दोस्त बनाए नहीं जाते, खोटे कभी सिक्के तो चलाए नहीं जाते।
चलाए नहीं जाते।
और ये इश्क भी है मज़हब इस्लाम के जैसा, ये इश्क भी है मज़हब इस्लाम के जैसा, इस दीन के मुर्दे भी जलाए नहीं जाते।
आहा, मजहबे,
ये इश्क भी है मज़हब इस्लाम के जैसा, इस दीन के मुर्दे भी जलाए नहीं जाते।
वाह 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 वाह। आहा, क्या कहना भाई, वाह वाह वाह। जलाए नहीं जाते।
शाहिद जमाल साहब की दुआएं मुझे मिल रही है। शेर और देख लें कि उसने मुझे ये कहते हुए छोड़ दिया था, फैज़ भाई उसने मुझे ये कहते हुए छोड़ दिया था, पत्थर पे कभी फूल खिलाए नहीं जाते।
इरशाद इरशाद। आहा, ये कहते हुए छोड़ दिया था। आए है है, क्या कहना भाई, वाह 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 वाह।
उसने मुझे ये कहते हुए छोड़ दिया था, पत्थर पे कभी फूल खिलाए नहीं जाते।
आहा, क्या कहना, क्या कहना, वाह वाह वाह।
और शेर देख लें कि कुछ लोग तो सूरज भी छुपाने में लगे हैं, कुछ लोग तो सूरज भी छुपाने में लगे हैं, हमसे तो दिए तक भी बुझाए नहीं जाते, हमसे तो दिए तक भी बुझाए नहीं जाते।
इरशाद। आहा, कुछ लोग छुपाने में लगे। वाह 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 भाई, क्या कहना। आहा
और शेर देख लें सबसे खूबसूरत शेर कि कब राज़े मोहब्बत वो छुपा पाएंगे दिल में, कब राज़े मोहब्बत वो छुपा पाएंगे दिल में, खत जिनसे किताबों में छुपाए नहीं जाते, खत जिनसे किताबों में छुपाए नहीं जाते।
आहा, वाह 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 वाह, क्या कहना, छुपाए नहीं जाते।
और शेर देख लें शाहिद साहब की, हम कैसे आज़ादारों की सफ में उन्हें रख दें, हम कैसे आज़ादारों की सफ में उन्हें रख दें, जिन आँखों से दो बूंद गिराए नहीं जाते।
आहा, वाह वाह वाह, गिराए नहीं जाते। वाह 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 वाह।
हम कैसे आज़ादारों की सफ में उन्हें रख दें, जिन आँखों से दो बूंद गिराए नहीं जाते।
आहा,
और इसमें आखिरी शेर देख लें कि करते हैं जहाज़ों को उड़ाने के वो दावे, करते हैं जहाज़ों को उड़ाने के वो दावे, जिनसे ये परिंदे भी उड़ाए नहीं जाते, जिनसे ये परिंदे भी उड़ाए नहीं जाते।
करते हैं जहाज़ों को उड़ाने के वो दावे। वाह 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 वाह।
और दुआओं के साथ मक्ता देख लें कि हर राज बता सकते हैं दुनिया को मगर दिल, हर राज बता सकते हैं दुनिया को मगर दिल, कुछ राज हैं ऐसे जो बताए नहीं जाते, कुछ राज हैं ऐसे जो बताए नहीं जाते।
इरशाद इरशाद। आहा, वाह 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 वाह, क्या कहना, क्या कहना।
और एक फरमाइश हुई थी एक गज़ल के एक मतला और एक शेर की।
इरशाद इरशाद।
मैंने बहुत पहले कहा था कि हज़ारों फसलें गुल हो पंखुड़ी अच्छी नहीं लगती, हज़ारों फसलें गुल हो पंखुड़ी अच्छी नहीं लगती, तेरे बिन मुझको सावन की झड़ी अच्छी नहीं लगती।
आहा, हजारों फसलें गुल हो पंखुड़ी अच्छी नहीं लगती। वाह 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 वाह।
और अगर तरके ताल्लुक मुझसे करना है तो जल्दी कर, अगर तरके ताल्लुक मुझसे करना है तो जल्दी कर, मकाम देर तक मैयत पड़ी अच्छी नहीं लगती।
आहा, करना है जल्दी कर। वाह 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 वाह, क्या कहना, क्या कहना।
अगर तरके ताल्लुक मुझसे करना है तो जल्दी कर, मकाम देर तक मैयत पड़ी अच्छी नहीं लगती।
वाह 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 वाह।
बहुत शुक्रिया दोस्तों, आदाब।